Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं एक इंग्लिश हॉरर कॉमिक को हिंदी में, और ये बहुत शानदार Horror Comics है। तो अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ऑसम कॉमिक्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली कॉमिक्स स्टार्ट होती है ब्राइड ऑफ डेथ। ये देख रहे हैं ब्राइड ऑफ डेथ, एक लेके जा रहे हैं। तो इस स्टोरी की कहानी असल में स्टार्ट होती है डॉक्टर सीरो से। डॉक्टर सीरो असल में अपने घर में होता है और अपने उनके कुछ लोग होते हैं जो काम कर रहे होते हैं और उनको बोलता है कि फूल्स, तुम अभी तक एक फ्रेश बॉडी मेरे लिए नहीं ला सके। वो उन्हें चिल्ला के बोलता है कि जाओ मेरे लिए फ्रेश बॉडी लेकर आओ, लेकिन वो जो है उस इंसान को पागल समझते हैं। लेकिन असल में डॉक्टर सैरो कहता है कि मैं पागल नहीं हूँ, ये लोग मुझे पागल समझते हैं, बट असल में वो मेरी महानता नहीं जानते। मैंने ऐसा एक्सपेरिमेंट करा है कि जिससे मैं किसी भी इंसान पर उस, उस ह्यूमन इंसान पर करना चाहता हूँ उस एक्सपेरिमेंट को। एक मुर्दा चाहिए मुझे, लाश चाहिए इसके लिए। इधर डॉक्टर सैरो का एक फ्रेंड होता है जो असल में उसे रोकता है कि तुम किस तरह के एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हो, लेकिन असल में वो कहता है कि मैं अपने एक्सपेरिमेंट करके रहूँगा, मुझे एक लाश चाहिए। और इधर उसका दोस्त बताता है उस असल में कि मैं जो हूँ एक लड़की की डेथ में जा रहा हूँ जिसे जो असल में भरी जवानी में मर गई है, और वो उसका नाम बताता है डॉलर्स मार्टिस। तो वो कहता है डॉक्टर सीरो कि मैंने उस डॉलर मार्टिस गर्ल के बारे में सुन रखा है, मैं भी तुम्हारे संग उसकी फर्नेल पे यानी कि उसकी डेथ सेरेमनी पे चलूँगा। और वो जो है पहुँचते हैं कब्रिस्तान में, जहाँ पर जो है उसका, उसका जो है जो बॉयफ्रेंड होता है, उसका प्रेमी मारियो असल में उस पर बड़ा दुखी हो रहा होता है कि उसकी प्रेमिका जो है जो डॉलर्स नाम की है वो उसे छोड़ के चली गई और उसे उसका बहुत अफसोस हो रहा होता है। और जब जो है डॉलर्स को दफना दिया जाता है तो रात में डॉक्टर सीरो आता है उस फ्लैश, फ्रेश बॉडी को निकालने के लिए, और उस बॉडी को निकाल कर जो है वो ले जाता है अपनी लैब में, और उस लड़की को खूबसूरती देखकर वो हो जाता है उस पर मोहित। और उसके बाद जो है वो उस जो है डॉर्स को, डॉलर्स को पिला देता है एक टाइप की ड्रिंक, एक टाइप की दवा होती है जिससे जो है मुर्दे में भी जान आ जाती है। और उस दवाई को पीते ही मुर्दा जो है वो लड़की ज़िंदा हो जाती है, और ज़िंदा होते ही वो अपने प्रेमी का नाम लेती है जिसका नाम होता है मारियो। और वो जो है ये डॉक्टर सीरो इस बात से भड़क उठता है कि अब तुम, तुम्हारे लिए ज़िंदगी में कोई मारियो नहीं है, अब तुम मेरी हो, केवल तुम्हारी शादी मुझसे होगी। लेकिन वो डॉलर्स उससे पीछा छोड़ने को कहती है, वो कहती है I love Mario, मैं मारियो को प्रेम, प्रेम करती हूँ।
लेकिन डॉक्टर सीरो उससे कहता है कि नहीं, तुम भूल जाओ, भूल जाओ मारियो को, अब तुम केवल मेरी हो। और वो जो है कहता है अब हम वेडिंग करेंगे। और उधर जो है वो रास्ते में देखता है कि मारियो को देखती है डॉलर्स और चिल्लाती है और उसे डॉ-, उसे डॉलर्स को उसे लगता है मारियो को कि डॉलर्स, डॉलर्स मेरा नाम किसी ने पुकारा। डॉलर्स को लगता है कि उसे लगता है कि डॉलर्स ने मेरा नाम पुकारा है, लेकिन अगर पीछे में वो जो है मा-, डॉलर्स जा रही होती है डॉक्टर सीरियो के साथ। और जो है बाद में जो है वो उससे छोड़ने को कहती है कि मुझे जाने दो, लेकिन डॉक्टर सीरियो नहीं छोड़ता उसे और वो कहती है तुम केवल मेरी हो, तुम्हें मैंने अपने लिए ज़िंदा किया है। और बाद में जो है वो डॉलर्स को बोलता है कि डॉलर डॉलर बात करो मुझसे, लेकिन असल में पता लगता है कि डॉलर्स को फिर से हार्ट अटैक आ गया और एक बार वो फिर से मर गई है। तो डॉक्टर सीरियो ले चलता है उसे फिर से अपनी लैब में और दोबारा से उसे ड्रिंक पिलाता है और वो कहता है अब ये फिर से ज़िंदा हो जाएगी और ये ज़िंदा होने के बाद ये मुझसे फिर से शादी करेगी। लेकिन असल में डॉलर्स जब फिर ज़िंदा होती है तो असल में वो डॉक्टर सीरियो को ही मार डालती है और उसे डॉक्टर सीरो को उसे किए की सज़ा मिल जाती है कि एक ही कि वो प्रकृति के नियमों से कर रहा था खिलवाड़ और किसी एक ही लाश को उसने दो बार ज़िंदा किया अपने लिए, लेकिन उसे उसकी सज़ा दे दी प्रकृति ने। नेक्स्ट जो इसमें हॉरर स्टोरी आती है वो आती है योर हेड फॉर माइन। ये देख सकते हैं इसका पृष्ठ है। ये कहानी होती है असल में, ये जो है एक लड़की है जिसका नाम है चा, जिसका नाम है सैंडी और उसके साथ है उसका बॉयफ्रेंड चार्ली। असल में ये सैंडी नाम की लड़की बहुत ही जो है अपने पति को धोखा दे के उसकी जायदाद हड़पना चाहती है और अपने प्रेमी सैंडी के साथ रहना चाहती है। तो इसके लिए वो बनाती है अपने प्रेमी चार्ली के साथ मिलकर एक प्लान और वो चार्ली सैंडी चार्ली के हाथ में देती है गन और वो कहती है ये रत मेरे मिस्टर लॉरेंस जो मेरा पति है उसको जो है शूट कर दो और उसको शूट करने के बाद उसकी प्रॉपर्टी का सारा हिस्सा मेरा हो जाएगा। और उसका जो प्रेमी होता है चार्ली और शूट कर देता है उसके पति मिस्टर लॉरेंस को। और लॉरेंस को शूट करने के बाद जो है वो ये दिखाती है कि मेरा पति जो है चला गया है और बाद में जो है वो अपने प्रेमी चार्ली को भी गवाह बना देती है। और बाद में जो है उसकी दौलत को हड़प के सैंडी चार्ली से कर लेती है शादी और दोनों करते हैं एंजॉय और कहते हैं अब हम अमीर हो गए हैं, अब हम अमीरों की तरह रहेंगे। और बाद में वो करने लगते हैं एक दूसरे को प्यार और रहने लगते हैं एक साथ ज़िंदगी। और उसके बाद सैंडी उसे कहती है चार्ली अब ये जो घर है ये घर भी हमारा है और अब हम जो है इसी घर में हम रहेंगे। और बाद में वो अपने कार में एक जगह से निकलते हैं। और बाद में जो है एक रात को सैंडी और चार्ली सो रही होती है, सो रहे होते हैं। तभी सैंडी को सुनाई देती है एक आवाज़ कि कोई जो है आवाज़ आ रही है। वो देखने के लिए उठती है कि आखिर आवाज़ कहाँ से आ रही है। तभी सामने उसे अंधेरे में कोई चीज़ चलती हुई दिखती है और वो कहती है व्हाट इज़ दैट, ये क्या चीज़ है। वो क्या चीज़ देखते हुए बढ़ती है आगे और निकल जाती है उसके मुंह से एक चीख, और वो देखती है कि सामने एक सरकटा इंसान उसके सामने खड़ा हुआ है, जिसे देख के ही वो जो है खौफ से पर खौफ से डर जाती है। वो कहती है मेरे पास मत आना, मेरे पास मत आना। पर वो सटर कटा हुआ सर का जो धड़ है वो उससे कहता है कि मुझे सर चाहिए, मैं जो है कंप्लीट रेस्ट नहीं मिला है। और असल में वो होता है मिस्टर लॉरेंस का भूत जो आता है धड़, और वो कहती है अगर तुम मुझे शूट नहीं करते तो मेरे साथ ये नहीं होता। नो नो, वो चिल्लाती है फिर से सैंडी आ, और चिल्लाने के बाद जो है उसका प्रेमी चार्ली उसकी तरफ आता है। वो देखता है, देख के हो जाता है हैरान कि आखिर ये सब क्या चीज़ है। तो वो कहती है ये मेरे हस्बैंड हैं, उनका जो है धड़ जो चल के यहाँ अपने आप आया, उसे सर चाहिए। और वो जो है भागते हैं एक तरफ, लेकिन असल में उसका जो मिस्टर लॉरेंस का जो धड़ सर कटा जो भूत होता है, असल में वो उठाता है अपने हाथ में कुल्हाड़ा और बढ़ता है सैंडी और चार्ली की तरफ। और वो जो है कुल्हाड़ा हाथ में लेके आता है और काट देता है चार्ली का सर, और चार्ली के सर को जो है वो अपने सर के ऊपर लगा देता है। वो कहता है अब मुझे सेटिस्फेक्शन फील हो रहा है क्योंकि मेरा जो धड़ है बिना सर के घूम रहा था। और सैंडी कहती है मुझे नुकसान मत पहुँचाना। वो कहती है कि मैं जो तुम्हें छोड़ रहा हूँ और जो है सैंडी को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। अब उसको उसकी किए की सज़ा मिल जाती है। और बाद में आती है पुलिस जो उसे देखती है कि वो कहती है कि यहाँ पे चार्ली का सर कटी लाश पड़ी है और साथ में जो है सैंडी उसके पास है, तो वो जो है उसे ही उसका कातिल समझते हैं। लेकिन पुलिस खुद इस चीज़ में शौक हो जाती है कि आखिर चार्ली का सिर गया कहाँ पे, इसने कहाँ पे भेज दिया उसके सिर को। लेकिन आप तो जानते हैं असल में चार्ली का सिर कहाँ पर था, उसे ले गया था लॉरेंस का भूत। और ये स्टोरी इसी के साथ ख़त्म हो जाती है। तो आपको ये भूतिया स्टोरियाँ कैसी लगी हमें बताइएगा। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखते रहिए कॉमिक्स माई लाइफ चैनल। अभी इसमें एक स्टोरी और बाकी रह गई है। इस स्टोरी का नाम है the clock of a corpse. असल में ये होता है एक पुआ, असल में जो है वांडरिंग में एक जो है बूढ़ा आदमी असल में बर्फीली रातों में जो घूम रहा होता है, तभी देखता है कि एक जो है आदमी जो है लटका हुआ है फांसी के फंदे पर, और उसकी लाश देख के जो है एक बूढ़ा सा आदमी उसके पास आता है और उसका देखता है कंबल जो उसके साथ लटका हुआ था, और वो कहता है कि ये मेरे बड़े बेटे जेमी के काम आएगा। और उस लाश से वो कंबल उठा के जो है अपने साथ ले जाता है और वो कंबल जो है वो अपने बेटे को पहनाता है ताकि वो उससे ठंड से बच सके। लेकिन तभी रात में उसके दरवाजे पे होती है ठक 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 ठक। वो देखता है कि कौन आया है इस वक्त मेरे गेट पर। तभी वो देखता है कि एक जो है, एक जो है, एक लाश सा दिखने वाला एक आदमी चल के आ रहा है। तभी वो चौंक जाता है कि ये तो वही आदमी है जो लटका हुआ था फांसी के फंदे पे और ये मेरे पास आ रहा है। और वो आके उससे कहता है कि मैं जो हूँ अपना अपना कंबल जो है ब्लैंकेट वापस लेने आया हूँ जो तुमने मेरे सीने से हटा दिया था। और ये देखते ही और वो फिर हा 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 हंसते हुए वापस चला जाता है और उस बूढ़े आदमी की होश उड़ जाते हैं कि वो लाश ज़िंदा होकर उसके पास आई थी और जो है उससे और उससे कंबल लेने, और इस तरीके से ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये Horror Comics आपको कैसी लगी हमें बताइएगा। देखते रहिए कॉमिक्स माई लाइफ चैनल।